गुड मॉर्निंग बच्चों, आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी। लास्ट टाइम जब हिंदी का सब्जेक्ट था तो हमने लिखा था ई से ईख, उसके बाद क्या आता है उ से उल्लू। तो ये देखो ये क्या है ऊ, और ये है उल्लू, जिसको इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं ऑल बोलते हैं ना, यस ये है उल्लू। तो सबसे पहले हम ये वर्कशीट है इसमें ट्रेसिंग करेंगे। ओके, तो चलो करते हैं ट्रेसिंग। तो ये रखी मैंने यहाँ पे पेंसिल। सबसे पहले हमें करनी है ऐसे कर्व करके सर्कल, फिर दूसरा कर्व करके ऊपर जाना है और फिर बनानी है स्टैंडिंग लाइन। यहाँ पे रखी मैंने पेंसिल, ये बनाया कर्व, फिर सर्कल बना के नीचे जाके सर्कल बना के ऊपर, तो ये बन जाएगा हमारा क्या, उसे उल्लू। क्या बन जाएगा, उसे उल्लू। और क्या बोलते जाना है, ऊ से उल्लू, ऊ से उल्लू, ऊ से उल्लू। ओके, तो इस तरह से आपको ये फुल वर्कशीट है इसमें ट्रेसिंग कंप्लीट करना है। उसके बाद लिखना है नोटबुक में। तो ये देखो बच्चों, ये है हमारी नोटबुक। यहाँ पे देखो मैंने ऊ से उल्लू लिख दिया है और टू लाइंस में ऊ लिखा है। इसको आपको सबसे पहले ट्रेसिंग करना है और फिर नीचे जो बॉक्स है उसमें आपको खुद लिखना है। ओके, तो सबसे पहले करेंगे हम इसको ट्रेसिंग। तो ये मैंने कर दिया इसको ट्रेसिंग। इस तरह से ये टू लाइंस आपको ट्रेसिंग करनी है। फिर यहाँ पे लिखना सिखाती हूँ। चलो यहाँ पे रखी पेंसिल, ये कर्व करके सर्कल, फिर दूसरा सेमी सर्कल बना के ऐसे, और फिर ऊपर एक स्लीपिंग लाइन। ओके, यहाँ से मैंने थोड़ा सा कर्व करके सर्कल बनाया, फिर बड़ा सा कर्व करके ऊपर जाना है और फिर ऊपर करनी है स्लीपिंग लाइन। तो क्या बन जाएगा ये, उसे उल्लू। क्या बन जाएगा, उसे उल्लू। ओके, ऐसे उ से उल्लू बोलते जाना है और लिखना है उ से उल्लू, उ से उल्लू, उ से उल्लू। ओके, इस तरह से ये फुल पेज आपको कंप्लीट करना है और बाद में लिखना है नोटबुक में। तो ये देखो बच्चों, ये है हमारी टेक्स्ट बुक का पेज नंबर है सिक्स। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले हमें दिया है बड़ा सा ऊ, तो फिर ऊ से क्या होता है उल्लू, और ऊ से उपहार, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं गिफ्ट बोलते हैं ना, उसे हिंदी में बोलते हैं उपहार। तो सबसे पहले ये थ्री लाइन से उसमें हमें ट्रेसिंग करना है, बाद में ये टू लाइन से उसमें हमें खुद लिखना है और लास्ट में एक एक्टिविटी दी है वो भी देखेंगे। तो सबसे पहले करेंगे हम ट्रेसिंग।
तो यहाँ पे रखी मैंने पेंसिल, पहले बनाया एक छोटा सा कर्व, फिर सर्कल बना के दूसरा कर्व करके ऊपर, और फिर ऊपर बनाए एक स्लीपिंग लाइन। तो ये बन जाएगा उसे उल्लू। क्या बन जाएगा? उसे उल्लू। अच्छे से डॉट्स जॉइंट करने हैं। ओके, उसे उल्लू, उसे उल्लू। तो इस तरह से आपको ये थ्री लाइन से इसमें ट्रेसिंग करना है और नीचे खुद लिखेंगे। तो ये बनाया मैंने छोटा सा कर्व, फिर सर्कल बना के दूसरा कर्व करके ऊपर और फिर स्लीपिंग लाइन। ओके, तो ये बन जाएगा हमारा उसे उल्लू। क्या बन जाएगा? उसे उल्लू। ओके, बहुत अच्छे वाले राइटिंग करने हैं। ओके, गंदे गंदे करने नहीं है। इस तरह से ये टू लाइंस आपको कंप्लीट करनी है। और नीचे क्या दिया है? चित्र को उनके नाम के पहले अक्षर से मिलाइए। यानी कि यहाँ पे जो चित्र दिया है उसको उसके अक्षर के साथ हमें क्या करना है? जॉइंट करना है। ओके, तो सबसे पहला क्या दिया है? उल्लू। ये तो ऊ, ऊ से उल्लू, तो ये इस उल्लू को हम ऊ के साथ जॉइंट करेंगे। फिर क्या दिया है? इमली, तो ई से इमली। फिर क्या है? अनार, तो अ से अनार, और लास्ट में आ से आम। ओके, तो इस तरह से ये सब कुछ आपको कंप्लीट करना है और बाद में सबकी फोटोज खींच के मुझे सेंड करना है। Okay, bye bye.